आज हम आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें सिर्फ सेना पंजाब प्रमुक संजीव घनलो ने पार्टी नेताओं के साथ वेठक कर केंद सरकार द्वारा बलवंद सिंग राजो आना और देवेंद सिंग बुलर की सजा माफी कर उन्हें छोड़े जाने के फैसले पर अपना तीखा बिरोध करते हुए कहा है कि केंद सरका करते पंजाब में सिख वोट हांसल करने के उद्देश से उन आतकवादियों को सोड़ने जा रही है जिन्होंने पंजाब में 30,000 के करी निर्दोस लोगों साथ साथ पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार वियंद सिंग का वी कतल किया था कि इन सरकार सिर्प पंजाब में सजा लोगों को मरवाया था अब यही एरकात बीजेपी सरकार कर रही है अब केंद सरकार देविंदर सिंग बुल्लार और बलवन सिंग राजवाना इन दोनों आतंगवादियों को फांसी सजा माप कर छोड़कर नई नजवान पीडी को गुमरा किया जा रहा है और सेना देश और प्रिदेश में बीजेपी के पुतले फुकर इनकी वकात दिखाने के लिए जा रही है और वहीं करतारपर कॉरिडूर खोलने के फैसले पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा तो पाकिस्ताने आज तक कभी भी भारत का भला नहीं चाहा अगर करतारपर खोला है वो भी अपने फायदे के लिए ही खोला है एक तो हमें टेक्स के रूप में हरजाना लगा दिया दूसरा हमारे लोग वहां जाकर पैक्से के रूप में चड़ावा चड़ाएंगे उसी पैसे से वे हत्यार लेकर हमें मारेंगे यह पूरी पॉल्सी है यह फैसला एक राजनीती के तहत किया गया है हमारे लोग भावुक हैं जो धरम के नाम पर समझोता कर लेते हैं उसके नतीजे गलत हैं उन्होंने देश के लोगों से अपील कि है कि आप जरूर वहां जाओ लेकिन वहां सिर्फ स्रद्दा के फूल वेट करो पैसे मत चड़ाना क्योंकि उ इंदर सरकार सर्फ बोटानी राजनीती कर नवास थे क्योंकि पंजाब देविच सिख संदाइदी बोट नूं लेड़ वास थे एक गंदी हरकत कर रही है यह तो पहला मिसीज इंद्रागांदी ने हरकत कीती सी जन्रेल सिंग पेंडरावाले नूं पंजाब देविच करके नमी नोजवान नो गुमरा किता जा रहा है अते हिंदुवान उप ठीडे विच चोके जा रहा है जो शिव से नकदी वरदास्त नहीं करेगी एह राजनीती करके पंजाब देविच पंजाब दा महोल खराब कर रहे ने दोबारा तो अद्वान लेड़ चांदे ने श कुणके जड़ा म synchronous राजवानर आ ऑं सरकार तो मां फिरी मां की तक नहीं की एक नीर्वार भी दरखास नहीं की थी जो किता हो ख़िए भी ठीक किता मैं मुक्ष मंत्री नुमारें बिल्कुल सही भारें एस सरकार क्यों शट रही है फिर पुलिस दी की लोग जालतां दी की लोग जय सरकारा नहीं भैज लेकरने पूर्च किनिग कोशिच करके अत्तबद्य नूपड़ दिया ते एस सरकारा चटी यांदिया ने फिर एत्थे दी जड़ी नोजवांते ही होएगा वे असी भी बंदे पंचार मारो जेल देविच्छ सरकार ते जुआई बढ़के खाना पीड़ा खाओ वो तो बाद सरकार ने साथी सजादा माभी करते नी शिव सनाय कदी भरदास नी करेगी इना लुजद त दफ्तर दख करवागे उस तो बाद असी इनु स्टेप टू स्टेपिक शेर तो पिंड़ा दे लोकों ना लेकर असी सरकार घ्राप जंग करांगे जंग दंगे हो सकते ने हंदोस्तान दे बिच्छ क्योंकि सट्टी सरकार स्रक्षा नी का सकती माभी दे साथी अपतबद्य तो सी मांदेओ की मतलब आज इजी पिछे के जड़ी गंदी राज नितिया कि जेरे कारण या सारा कुछ हो रहा है यह को साथे देश देश बुट्टा दी राज नितियों लेके बहुत बदिया होया राम मंतर ना मसला सोल गया लेकिन हिंदू बोट राम मंतर करके ले दोबारा ड्रा के सरकार बनाना चांग झाल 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 की मुद्देया किसी शिव सना पंजाब दी अज पूरे परदेश देनेतामा दी के बैठ कोई जीदेविच मकेश लाटी जी निलन अहर जी बिपन नियर जी बिने जिलंदरी जी पंजाब दे बख बख शेहरा चो बख बख जिलेंदों नेतागन आई असी फैंसला लगता केंदर सरकार दे खलाफ एक एजीटेशन लड़न जा रहे हैं जीदेविच केंदर ग्रह मंतरी अमित शाह अते नरिंदर बोती दे पुतले खुक के जानगे बड़े दुख दी गा लन ओथ अतवदी जीना ने नरदोश लोका दे कतल की तודה ति हजार दे गरी पंजाब दे बिच नरदोश लोका दे कतलाइत अल्या मुख मंतरी जी हुफ्त सरदार ब्यांता सिंग दा अज केंदर सरकार उनों च्छट रही जिदे बिच दविंदर शिंग पुलर अते बलवांता सिंग राज्यों आनिया एगो खूंखा रात बाती ने पंजाव मुख मंतरी इंदा कतल किता सरकार केंदर सरकार सर्फ बोटा दी राजनिती करन वास दे क्यूंकि पंजाब दे बिच सिक्संदाई दी बोट नू लेन वास ते एक गंदी हरकत कर रही है यह तो पहला मिसिज इंदरा गंदी ने हरकत किती सी जन्रेल सिंग पिंडरावाडे नू पंजाब दे बिच शेय देके अत्वादी बिढ़ाय ते 3500 लोग मारी हून ओही निती भीजे पी सरकार कर रही है बीजेपी सरकार ने जटार सिंग हवारा अते बलवाद सिंग राजजवाडे नू छैट परशिदी सजा माप करके नमी नोजवान दो गुम्रा किता जा रहे हैं अते हिंदुन पठी दे विच चोक यह जा रहे हैं जो शिव से ना कदी बरदास्त नहीं करेगी एह राजनितियां करके पंजाब दे बिच पंजाब दा महोल खराब कर रहे ने दबारा तो अतबार ले आने चांदे ने शिव से ने कपन किता वे अ ज़्वार तो मांबी लिमांग तक नि कीथि और एक वार भी दखास नहीं थी बेजो मैं किता हों को बिलकुल ठीक किता मैं मुखँमंत्री हुँ मार्या बिल्कुल सही मार्या सरकार ले क्यों सड़्कर रही हैं पुलिस दिकी लोड़ अलदालतां दीकी लोड़्व मोजह क तो बाद ज़ाई बनके खाना पीना खाओ उदो बाद सरकार ने साथी पॉंस सजादा माभी करते नी शिव से ना इक अधी ब्रदास्त नी करेंगी एना उनुजद तक उना फंसी नहीं लटकांदे शिव से ना हमेशा एजीटेशन कर दी रहेगी तो नहीं फंसी दोआ के इस सब्सक्राइब करेंगे उस तो बाद असी सरकार ते खलाब जंग करांगे जंग दंगे हो सकते हिंदोस्तान देविच क्यूंके जड़ी सरकार स्रक्षा नी का सकती माभी दे साथी अप्तबादेनों उस सरकार दा रहना कोई हक नहीं उसी मांदेयों की मतलब आज इज पिछे के जड़ी गंदी राजनिती है कि जेरे कारण यहां सारा कुछ हो रहे हैं देखो साथे देश देविच सर्फ बोट्टा दी राजनितीनों लेके बहुत बदिया होया राम मंतर ना मसला सोल हो गया लेकिन हिंदू बोट्ट राम मंतर करके ले लिए देख्या पंजाब देविच दवारा तो बीजेपी नू सक्सेस कनवाते दा महारास्ट्र देविच रास्ट्रपती राजलाकू करता सिर्फ बोट्टा दी रितीनों लेके ओ अत्तवात्यानू चटके खोब देविच लोकानू दवारा ड्राके एस सरकार बनाना चांदेने सब्सक्राइब करतार कोरीडोर खोले आगया और विच्छ तुसी की करना चाहोगे कि पकिस्टान समंध बनाए या पर और कोई नुक्सान भी हो सकते हैं वह भी एक राजनितिक देखत देखो पकिस्तान ने अज तक कदी हिंदोस्तान दा पलानी चाहाए जयोना ने आज कह सब्सक्राइब करना चाहिए और भी खोले आए और रस्ता खोले आए और सिर्फ बैनी फिट देख्या एक दा सानु अर्जाना लाता चोदा सो बारास और दूसरा साड़े लोग उत्ते जान के पैसे चड़ा के उस पैसे दी दुरबर्तों करके हत्यार लेके सब्सक्राइब करते लोग तर्म दे नाम ते पावक हो के समझे उत्ता कालन देने प्रोदे सिट्टे घलत निकल लगे मैं एक बार पील कारदा इत्ते दे लोग कानूं मैं जेड़े उत्ते जान के और शर्दारे फॉल अर्पत कान पैसा ना चड़ावे क्योंकि वो पैसे देख तेरी ये भारतनी टीवी गयेंद गुर्जर के साथ नमस्कार